Hello dear students, welcome back to Organized Knowledge Channel और आज की जो वीडियो है उसमें डिस्कस करेंगे वरक्षीट नमबर 72, 4 class 10th, subject science है और ये वरक्षीट आपके लिए 20th of January 2022 के लिए शेडियूल की गई है आज की जो वरक्षीट स्टूडेंट्स उसमें हम Heredity and Evolution जो chapter 9 है आपका उसी को continue करते हुए आगे पढ़ेंगे So, वरक्षीट शूकरने से पहले प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लीचे So, देखे क्या दिया गया है आज की वरक्षीट में Mendel उस्ट प्लांट्स डेट वर प्यॉर बीडिंग फोर ट्रेट और कंसीडर कंट्रास्टिंग करेक्टर्स Mendel ने जो है एक ऐसे प्लांट की क्रॉस ब्लीडिंग कराई जो की होमोजाइगस था होमोजाइगस का मतलब क्या होता है जिसके अंदर दोनों एलील जो है वो कैसे थे वो जो है एक जैसे थे प्यॉर थे ठीक है देखो अभी आप समझोगे और जैसे आगे वक्षीट पड़ोगे न ये चैप्टर कंप्लीट समझोगे तो आप पाऊगे कि ऐसे एक तो ये होमोजाइगस अलील होते हैं एक होते हैं हेट्रोजाइगस ऐसे एक कैप plant की breeding कराई, now he crossed plants with contrasting character and studied the progeny of first and second generation, तो उन्होंने इस तरह से plants की cross breeding कराई और उनको अलग-अलग result मिले, जो हम अभी discuss करेंगे, further he calculated ratio of plants with contrasting character, ठीक है, अलग-अलग उनको ratio मिली, तो मेंडल ने ज़े experiment किया, पहले उसके बारे में समझेंगे, while performing crossing experiment with pysm styvum, mandal notice, pysm styvum क्या था, garden p का scientific name है, mandal notice is a trait of parent did not blend, कि जो parent के trait है, वो जो है, क्या है, कि वो blend नहीं करते, for example, a tall plant and a short plant had offspring that were either tall or short, but not medium in height, अब उन्होंने सबसे पहले क्या किया, इसको समझने के लिए हम example साथ लेके समझेंगे, ठीक है, उन्होंने क्या किया, उन्होंने F1, यानि उन्होंने parents लिये, सबसे पहले, जो की, जो है, tall थे, clear, tall थे, और दूसरे, दूसरा जो parent लिया, वो बिल्कुल pure, जो है, dwarf लिया, medium नहीं लिया, tall and dwarf लिया, such observation led him to research further, he performed a series of experiment with almost 30,000 plants with various contrasting traits, उन्होंने बहुत सारे 30,000 के around होने experiment किये, और, जो है, various contrasting traits के साथ, based on his experiment, he formulated some laws, which are very important in studying about heredity and inheritance, उनके जो law है, study, जो inherited है और inheritance, उसको बहुत help मिली, समझने में उनके experiment से, if we take example of plants that we are cross pollinated with true breeding for violet flower with plants, true breeding with white flower, ठीक है, अब यहाँ पर देखे, यह चीज है important, यहाँ से, यह समझने की है, अब सबसे पहले हम क्या करते हैं, हम इसको समझेंगे, इसमें क्या कराया गया, मेंडल ने cross जो है कराया, किस-किस के बीच में, यह है, जो है, violet flower plant है, और, जो की PP से हम gene से denote कर रहे हैं, और यह pure violet है, और यह white, ठीक है, जिसको हम small p, small p से denote कर रहे हैं, यह pure white है, और यह pure जो है, कौन सा है, यह violet है, अब दोनों के बीच में cross fertilization कराया, तो इसमें क्या होता है, कि पहले meiosis होती है, तो first generation बनती है, gamit formation होता है, तो इस तरह से PPP में क्या होँ, gamit formation होई, PPA, यह gamit formation होती है, clear, अब बनेगा first f1 generation, f1 generation में यह p से cross करेगा, यह p से कर सकता है, यह p से कर सकता है, और यह p से कर सकता है, हर बार अगर आप देखेंगे, तो capital t small p बनेगा, capital p small p, capital p small p, अब उन्होंने क्या देखा, कि जो f1 generation है, first f1 generation में, उन्होंने देखा कि सारे के सारे जो plants थे, वो violet flower के साथ थे, ठीक है, तो सारे के सारे क्या थे, violet flower के साथ थे, तो यह क्या है, यह एक तो हो गया यहाँ पर हम इसको जो है प्रासेस है यह law of segregation यानि जो जीन है वो अपने आपको segregate करते हैं एकठे जुड़के नहीं रहते हैं अपने आपको segregate करेंगे और अपने आपको next generation में लेकर जाते हैं है next generation में अब हमने क्या देखा कि यहां पे PP जो है हमें next generation में दिखाई दिया clear आप second में क्या किया उन्होंने self fertilization किया यानि PP जब जो plant आया with violet flower आप उन्होंने same उसी से क्या करा fertilization कराया self fertilization कराया अब यहां पर फिर से gamut formation हो जाती है PP बन जाता है capital p small p फिर से इस तरह से भी आप बना सकते हो या ऐसे करके भी आप बना सकते हो इसके जो है दोनों तरीके हैं इसको बनाने के ऐसे करके भी आप gamut अलग कर रख सकते हो ऐसे करके ठीक है फिर से cross करा सकते हो ऐसे करके या ऐसे भी आप जो है प्यूनिट square cross बना सकते हो अब देखिए ये capital P है ये small P है ये इस तरह से तो हमने जब F2 generation में देखा तो हमें क्या मिला देखिए ये capital P capital P से ये violet हो जाएगा capital P small P अब यहाँ पे ये भी जो color था ना वो भी violet मिला अब capital P small P है इसमें तो ये भी violet मिला और जहाँ पर small P small P थे ना वहाँ पर white मिला तो यहाँ पे तीन चो प्लांट्स थे वो violet flower के साथ थे और एक प्लांट जो है वो white flower के साथ था और ये तो हो गई देखने वाली यानि phenotypic ratio ज देखो एक तो ये हो गया ये वाली ratio हमें मिली एक तो था pure जो है जो violet है एक था pure dwarf और दो कैसे थे वो थे hybrid ठीक है एक small P तो एक capital P ये जो है दो हमें दिखाई दिये तो इसको कहते हैं हम जिसमें jeans के बारे में हम ratio की बात करते हैं वो genotypic ratio होती है जो दिखने में कैसे है ठीक law of segregation की बात करेंगे और पहले बात करेंगे हम dominant और recessive traits की तो सबसे पहले हम बात करेंगे law of dominance क्या है so Mandel's law of dominance state that in a heterogigot heterogigot क्या है when the two different when the two trait allele present in a pair are different जब देखो मैंने अभी starting में यह आपको समझाया ये homo है दोनों same है तो homo है ये भी homo है लेकिन capital P और small P अगर है तो ये hetero है ठीक है अब इस hetero के अंदर एक allele तो dominant allele है जो की capital P से show करते हैं और जो recessive है जो अपने आपको express नहीं कर पाया वो small P है हमने देखा न F1 generation में ये खुद को जो है क्या नहीं कर पाया यहाँ पे small P express करी नहीं पाया अगर कर पाता तो यहाँ पे white flower भी होते बट ऐसा तो नहीं था सारे के सारे violet थे तो अब देखो तो इस तरह से जो है एक dominant होता है और एक क्या हो जाता है एक treat वो recessive हो जाता है rather than both allele contributing to a phenotype the dominant allele will be expressed exclusively the recessive allele will remain silent तो recessive होगा वो क्या हो जाता है silent हो जाता है but will be transmitted to offspring by the same manner in which the dominant allele is transmitted ठीक है लेकिन वो transfer उसी तरह से होता है जैसे कि जो dominant transfer होता है उसी तरह से recessive होता है transfer होने में कोई जोल नहीं है ठीक है लेकिन जो expressed करेगा वो dominant अपने आपको express कर पाता है लेकिन जो recessive है वो बिलकुल silent रहता है their recessive trait will only be expressed by the offspring that have two copies of these alleles that is dominant trait allele is absent these offspring will breed true when self-cross ठीक है उसके बाद देखे dominant कौन सा होगा the trait which expresses itself during F1 generation for example जैसे कि round seed है violet color है ये क्या है dominant trait है आगर इनके साथ recessive की बात करें the trait which is masked by the presence of dominant allele mask का मतलब क्या है कि जो अपने आपको यहाँ पर express नहीं कर पाते किसके साथ dominant के साथ for example wrinkled seed है and white color flower है उसके बाद next देखे law of segregation यानि mono hybrid cross बात करते हैं mono hybrid cross की क्या होता है mono hybrid cross का मतलब क्या है कि केवल हम एक ही trait को एक ही जो लक्षन होता है उसी को study करते हैं जैसे हमने अभी study किया flower का color study किया हमने केवल flower का color के बारे में बात की ना तो ये mono hybrid cross है अगर हम केवल height की बात करते हैं तो वो कैसा है वो भी monohybrid cross है यानि एक गुण का जब हम study करते हैं अब बात करते हैं law of segregation की law of segregation क्या कहता है कि जो allele है न वो allele एक दूसरे से बंद के नहीं रहते हैं वो एक दूसरे से separate होके freely जो है वो ugly generation में move करते हैं जो कि हमने देखा भी कि F1 में वो दिखाई नहीं दिय है लेकिन गए तो सही है न ठीक है जो कि F2 में अपने आपको उन्होंने express भी किया है उसी experiment के वेस पे हम कह सकते हैं कि जो allele है वो एक दूसरे से segregate रहते हैं this law explained that the pair of allele segregate from each other during gamete formation so that only one allele will be present in each gamete ठीक है तो देखे होता क्या है कि जैसे हमने पिछली worksheet में पढ़ा था कि जब एक बच्चा जनम लेता है तो उसके half DNA mother से होता है half DNA parents से होता है यनि half gene जो है half allele father के आते हैं half allele mother के आते हैं ठीक है so Mandel proposed this law after observing that P plant with two different rate producing offspring that all express the dominant rate but the following generation express the dominant and recessive rate in 3 is to 1 ratio वही कहा गया है जो हमने अभी समझा कि F1 में जो है वो अपने आपको express नहीं कर पाता है लेकिन F2 में हमें 3 is to 1 ratio देखने को मिलती है ठीक है that is 1 is to 2 is to 1 genotypic ratio और 3 is to 1 phenotypic ratio जिसे ये प्रूव होता है कि जो allele है वो एक दूसरे से अलग होते हैं segregate रहती है he observed that traits which are absent in the F1 generation had reappear in the F2 generation उन्होंने क्या observe कि जो trait F1 generation में अपने आपको express नहीं कर पाया उसने अपने आपको reappear किया किसमे F2 generation में हमने पढ़ा ना जो है small p small p ठीक है तो अब इसी के उपर based आपको बहुत आसान से 5 question दिये गए है easy question है बहुत ज्यादा तो इनको हम करेंगे first question है what are dominant and recessive allele dominant और recessive allele क्या है so dominant कौन से होंगे the trait which express itself during F1 generation जो trait अपने आपको F1 generation के during express करते हैं वो dominant है like round seed and violet colored flower etc recessive क्या है the trait which is masked by the presence of dominant allele यानि जो dominant allele के पीछे करे से छुप चाते हैं आप simple लिख सकते हो which cannot express itself the trait which cannot express itself during F1 generation बस यह भी लिख सकते हो ठीक है example रहेगा like wrinkle seed है white color flower है second is draw a sketch of monohybrid cross showing law of segregation तो monohybrid cross का sketch आपको draw करना है law of segregation को show करने के लिए तो इसमें आप यह वाला answer जो है दिखा देंगे या भी आपने जो worksheet में violet और white flower का किया है वो भी आप show कर सकते हो कोई फक नहीं पड़ता कोई भी कर दो तो इसमें देखो parents की parents है doll and dwarf तो यह pure tall है pure dwarf है gamit formation होगी अलग-अलग हो जाएंगे F1 generation में सारे capital T और small T बनेंगे यानि tall बनेंगे फिर जो है इसमें self fertilization कराई जाती है तो जब हमने देखा यह gamit अलग होगे और इस तरह से हमने cross को समझा तो यहाँ पर देखे अब यह होता है capital T, capital T जो होगा tall होगा यहाँ पर capital T, capital T यह भी tall होगा यह जो है tall रहेगा बच्चो ठीक है tall रहेगा capital T, small T और small T, small T, dwarf रहेगा तो यहाँ पर phenotypic ratio क्या हो जाएगी 3-1 की और genotypic हो जाएगी 1-2-1 की बलकुल सेम इसी तरह से जैसे हमने अभी उसमें समझा है तीन यहाँ पर tall होगे और एक यहाँ पर dwarf रहेगा यह गलत लिखा हुआ है यहाँ थोड़ा सा आप इसको ध्यान से करेंगे tall हो जाएगा यह ठीक है यह आपका second question का answer हो जाएगा और fifth का भी same answer है आपका उसके बाद third question करेंगे define heterogigus the presence of two different allele at a particular gene locus ठीक है तो two different allele जो है वो क्या होते हैं heterogigus for example capital T small t उसके बाद देखिए fourth one है a trait may be inherited but may not be expressed justify the statement within example तो एक trait जो है वो क्या है वो inherited तो होता है लेकिन express नहीं कर पाता same अभी समझा हमने F1 generation में the trait can be hereditary but not expressed we can tell this on the basis of experiment done by Mandel when Mandel hybridized tall plant with short plant he found that all tall plant in F1 generation that is the quality of a small plant is hereditary ठीक है यानि small plant जो है उसकी जो quality है वो hereditary तो हुई है ठीक है next generation में गई है but it has not been able to express itself लेकिन वो अपने आपको express नहीं कर पाई and when F2 was seen in the second generation both tall and dwarf plant were found जब F2 generation देखा गया तो उसमें क्या हुआ tall and dwarf plant दोनों ही जो है वो मिले तो इस तरह से आपको इसका answer लिख देना है next देखिए question number fifth है work on a cross between tall and dwarf pea plant if tall is dominant over dwarf तो capital T dominant है small t के तो आपको justify the statement with an example find phenotypic and genotypic ratio तो बिल्कुल same वही कर देंगे tt इसी तरह से cross बना देंगे अभी हमने जो है इसको कई बार हम समझ चुके हैं ठीक है तो यहाँ से आप जो है इसको pause करके और कर लीजेगा बस यहाँ पर आपको tall लिखना है इस चीज का देहन रखेगा ठीक है तो यह cross जो है आप बना लेंगे phenotypic ratio लिख देंगे 3 is to 1 genotypic हो जाएगी 1 is to 2 is to 1 1 क्या है इसमें capital T capital T 2 क्या है capital T small t and 1 क्या है small t small t ठीक है तो यह थी आपके आज के SST की worksheet I hope सभी को clear है doubt है तो पूछ सकते हो वीडियो भी अच्छे लगी तो थोड़ा सा जो है support कीजिए like कीजिए share कीजिए और subscribe कीजिए thank you